हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तू माई चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं लौकी करायता इसके लिए हमें चाहिए होगा एक मेडियम साइज की लौकी दगी 1 फोर टीस्पून लाल मिच पाउडर 1 टीस्पून जीरा 1 १ोर टीस्पून कढ़ड़ मिच पाउडर सैंदा नमक स्वाद अनुसा सबसे पहले हम लौकी को कद्दू कस कर देंगे और उसके बार हम इसको उबाल लेंगे उबाल ले के बार हम इसका पानी नहीं फेकेगे अब हम घजी लेंगे और उसको अच्छे से फेट लेंगे ताकि उसके अंदर कोई लम्स ना रहे अब हम इस में जो हमने लौकी उबाल कर रखी है उसके पानी के साथ लौकी अड़ करेंगे अब हम इस में सारी मसाले अड़ करेंगे लाल मिल्श पाउड़ काल मिल्श पाउड़ नमक स्वाद नुसार अब मिसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम एक तड़का पैन लेंगे अब हम इसमें ओईल अड़ करेंगे ओईल गरम होने के बाद हम इसमें जीरा एट करेंगे जीरा अच्छे से बुन जाएगा तब हम इसे रायती में डाल देंगे इसका तड़का लगा देंगे देखे फ्रेंट्स हमारा रायता बनके तयार हो चुका है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठैक्स पर वाचिंग